Are the following statements true और false? Give reasons for your answers. तो बेसिकली हमें ये बताना है कि हर होल नंबर नेचुरल नंबर है या नहीं, हर इंटीजर एक रैशनल नंबर है या नहीं, हर रैशनल नंबर एक इंटीजर है या नहीं। तो बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन मैथमेटिक्स का बेस है Number Systems. अगर आपको Number System अच्छे से नहीं पता तो आपको कहीं ना कहीं मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम ज़रूर आएगी। अब Number System क्या है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ नंबर्स क्या क्या होते हैं, नेचुरल नंबर क्या है, होल नंबर क्या है, इसके बारे में अगर आपको अच्छे से नहीं पता तो पहले मैं ये रिकमेंड करता हूँ कि जो वीडियो मैं टॉप राइट कॉर्नर में दे रहा हूँ उसको ज़रूर देख लेना, अदरवाइज़ मैथमेटिक्स में आपको ट्रबल आती ही रहेगी। अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। हमें ये कहता है every whole number is a natural number, is it true और not? So this is not true, this is false. Why false? देखो नेचुरल नंबर क्या आते हैं, one two three four and so on. तो ये तो हो गया नेचुरल नंबर्स। अब इन नेचुरल नंबर्स में अगर हम ज़ीरो को भी इंक्लूड कर लें, zero one two three four and so on, तो ये हमारे होते हैं होल नंबर्स। ये थे नेचुरल नंबर्स। तो इसका मतलब ज़ीरो एक ऐसा होल नंबर है जो नेचुरल नंबर्स की लिस्ट में नहीं है। सो इस वजह से ये स्टेटमेंट जो है फॉल्स है, every whole number is not a natural number, क्योंकि एक केस ऐसा है ज़ीरो का जो नेचुरल नंबर नहीं है। एक ऐसा होल नंबर है हमारे पास जो नेचुरल नंबर नहीं है। Now every integer is a rational number. अब इंटीजर क्या होते हैं? अब देखो जैसे ये था zero one two three and so on. अब इसी में ही अगर मैं minus one minus two minus three ये सब भी इंक्लूड कर लूँ, ये वाले नंबर्स, तो मेरे पास ये इंटीजर्स आ जाते हैं। इसको हम लोग z से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो ये हो गए मेरे अब इंटीजर्स। लेकिन rational numbers क्या होते हैं? rational numbers अब होते हैं कि हर वो नंबर जो p बाय क्यू की फॉर्म का हो, जहां p और q ये दोनों क्या हैं, ये दोनों इंटीजर्स होते हैं, ये दोनों इंटीजर्स होते हैं, और q जो है वो ज़ीरो नहीं हो सकता। डिनोमिनेटर अगर ज़ीरो हो जाए तो ओवरऑल वैल्यू जो है वो अनडिफाइंड हो जाती है, ठीक है। तो डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं हो सकता। अब हर एक इंटीजर, कोई सा भी इंटीजर लो, कोई सा भी इस लिस्ट में से कोई सा भी इंटीजर लो और देखो क्या मैं उसको इस फॉर्म में लिख सकता हूँ p बाय क्यू की फॉर्म में, कि p भी इंटीजर और नीचे डिनोमिनेटर में q भी इंटीजर। कोई सा भी नंबर उठा लो, जैसे ज़ीरो है, ज़ीरो को मैं लिख सकता हूँ zero by one, one, one को लिख सकता हूँ one by one, three, three को लिख सकता हूँ three by one, minus two, minus two by one. तो हर एक नंबर को, हर एक इंटीजर को मैं डिवाइडेड बाय वन कर दूँ तो वो उतना ही रहता है। तो इसका मतलब every integer is a rational number, this is true, right.
अब बात करते हैं every rational number is an integer, this is false. Why false? अब बिल्कुल इसका उल्टा हो गया। अब मान लो मेरे पास एक रैशनल नंबर है फोर बाय फाइव, ठीक है, तो फोर बाय फाइव क्या हुआ? फोर बाय फाइव क्या इस लिस्ट में आ सकता है? नहीं आ सकता, क्योंकि ये क्या है, ये डेसिमल में है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, से five by two, five by two, five by two क्या इस लिस्ट में आता है? इस वाली लिस्ट में नहीं आ सकता, क्योंकि ये कितना आ जाएगा two point five, right. Five by two is what, it is two point five, वो इस लिस्ट में नहीं आता। तो इसका मतलब हर रैशनल नंबर इंटीजर नहीं होता। सो तो सिंपल सी बात थी, लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड करता हूँ। देखो है तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, लेकिन फिर भी मैं बार बार ये रिकमेंड कर रहा हूँ कि इसमें कोई भी कंफ्यूजन है तो पहले जो लिंक मैंने शेयर किया था उसको जरूर देख लेना। अब हम अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। Find five rational numbers between one and two. Okay, ये मान लो मेरे पास रियल लाइन पे यहाँ पे वन है और यहाँ पे है टू, और मुझे इसके बीच पांच और रैशनल नंबर्स चाहिए, ठीक है। रैशनल नंबर्स फिर से मैं बताता हूँ, रैशनल नंबर्स जो p बाई क्यू की फॉर्म के होते हैं, p भी एक इंटीजर और q भी एक इंटीजर, इंटीजर को हम z से रिप्रेजेंट करते हैं, और q जो है वो ज़ीरो नहीं हो सकता, ठीक है, डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं हो सकता। तो कोई भी ऐसा number three by two, four by six, one by seven. अब हमें पांच रैशनल नंबर्स इसके बीच में फाइंड आउट करने हैं। देखो बहुत सिंपल है, वैसे तो किसी भी दो, किन्हीं भी दो नंबर्स के बीच में इनफाइनाइटली मैनी रैशनल नंबर्स होते हैं। अगर ये जानना हो तो टॉप राइट कॉर्नर में मैं लिंक दे रहा हूँ, आप उसको देख सकते हो। अब देखो, अब आपके टेक्स्ट बुक के हिसाब से पहले जो दो मेथड है पहले हम उसके ऊपर बात करते हैं, ठीक है। पहला मेथड क्या है कि वन और टू इन दोनों को ऐड करो और उसका हाफ ले लो, यानी कि इन दोनों का बिल्कुल मिड पॉइंट लो। ये कितना आ जाएगा, थ्री बाय टू। तो यानी कि ये जो पॉइंट है मेरे पास ये थ्री बाय टू होगा। थ्री बाय टू का मतलब क्या हो गया, वन पॉइंट फाइव, राइट। तो वन और टू के बीच में वन पॉइंट फाइव आ गया, थ्री बाय टू आ गया। ओके, इसी तरह से फिर मैं इन दोनों का मिड पॉइंट ले सकता हूँ। इन दोनों का मिड पॉइंट कैसे लूँगा, one plus three by two और इसको मैं डिवाइड कर दूँ टू से, तो वो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा two plus three divided by two into two four. तो ये क्विक कैलकुलेशन आप खुद ही करके देख लेना, तो ये हो जाएगा फाइव बाय फोर। तो ये जो पॉइंट है ये फाइव बाय फोर होगा। सिमिलरली अब इन दोनों को ऐड करके मैं उसको दो से डिवाइड कर लूँ तो यहाँ पे एक पॉइंट आ जाएगा। इन दोनों को ऐड करके थ्री बाई टू और टू को ऐड करके उसको दो से डिवाइड करूँ तो ये पॉइंट आ जाएगा। तो फिर चाहे इन दोनों को ऐड करके यहाँ उसका हाफ ले लो, इन दोनों को ऐड करके यहाँ उसका हाफ ले लो, तो इस तरह से आप कितने भी रैशनल नंबर्स फाइंड आउट कर सकते हो। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये है कि जैसे वन और टू के बीच में मुझे पांच रैशनल नंबर चाहिए, ठीक है, तो मैं एक काम करता हूँ, फाइव की जगह मैं सिक्स एक नंबर लेता हूँ और मैं क्या करता हूँ कि वन को मैं सिक्स बाय सिक्स से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, six by six is one, ठीक है, तो ये वन ही रह जाएगा, लेकिन मैं इसको p बाय क्यू की फॉर्म में लेके आता हूँ। तो p बाय क्यू की फॉर्म में मैंने इसको सिक्स बाय सिक्स लिख लिया। इसी तरीके से टू को भी मैं सिक्स बाय सिक्स से मल्टीप्लाई करता हूँ, तो two into six by six करूँगा तो रह तो ये टू ही जाएगा, लेकिन इसको मैं लिख सकता हूँ ट्वेल्व बाय सिक्स। अल्टीमेटली मेरा एम क्या है, मेरा एम ये है कि इन दोनों का डिनोमिनेटर मुझे सेम करना है और ऐसा करना है कि मैं easily rational numbers find out कर सकूँ। मैं आगे एक्सप्लेन करूँगा कैसे। तो सिक्स बाय सिक्स से ही क्यों मल्टीप्लाई किया, क्योंकि मुझे पांच rational numbers चाहिए थे, तो एक इंक्रीज करके मुझे ये सिक्स मिलता है, तो इसलिए मैं सिक्स लूँगा। क्यों, वो भी अभी आपको पता चलेगा। अब मैं क्या करता हूँ कि ये मैंने यहाँ पे लिखा से सिक्स बाय सिक्स, ठीक है, वन का मतलब क्या हो गया सिक्स बाय सिक्स, और टू कितना है ट्वेल्व बाय सिक्स, ठीक है। अब इसके बाद मैं लिखूँ अगर सेवन बाय सिक्स, फिर मैं लिखूँ एट बाय सिक्स, फिर nine by six, ten by six and से इलेवन बाय सिक्स। तो डिनोमिनेटर सबका सेम है, six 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 six, right. तो इसका मतलब जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा वो वैल्यू बड़ी होगी। तो ये सबसे छोटा है न्यूमरेटर, तो ये वैल्यू सबसे छोटी हो गई, यानी कि ये क्या है वन। इसका न्यूमरेटर सबसे बड़ा है तो ये वैल्यू सबसे बड़ी हो गई, और ये वैल्यू क्या है, ये है टू। तो इसका मतलब ये बाकी सारी वैल्यू सेवन एट नाइन टेन इलेवन वाली इसके बीच में लाई करेंगी, इन दोनों के बीच में, ठीक है। सेवन सिक्स से बड़ा है तो ये सारी वैल्यूज़ इस वाले से बड़ी हो गई, और इलेवन ट्वेल्व से छोटा, बाकी सारे ट्वेल्व से छोटे, तो इसका मतलब ये सारी वैल्यूज़ जो हैं वो इससे छोटी हो गई। तो ये जो मेरे पास पांच नंबर्स आए अब, राइट, तो ये पांच rational numbers वन से बड़े और टू से छोटे हैं, तो यानी कि इन दोनों के बीच में लाई करते हैं, राइट। तो इसलिए हमने ये डिनोमिनेटर में सिक्स लिया था, क्योंकि बीच में इससे फिर हमें फाइव वैल्यूज़ मिल जाती हैं, ठीक है। जैसे आप देखोगे सिक्स के बाद सेवन एट नाइन टेन इलेवन और फिर ट्वेल्व आ जाएगा, तो पांच वैल्यूज़ लेने के लिए मुझे इसको सिक्स लेना पड़ा। अगर मान लो मुझे वन और टू के बीच में आठ वैल्यूज़ लेनी होती, अगर मुझे एट रैशनल नंबर निकालने होते वन और टू के बीच में, तो मैं क्या करता कि वन को नाइन बाय नाइन से मल्टीप्लाई करता और टू को भी नाइन बाय नाइन से मल्टीप्लाई करता, तो फिर इन दोनों के बीच में मुझे आठ डिफरेंट rational numbers मिल जाते, राइट। अच्छा, अब हम बात करते हैं और तरीकों की। अब देखो, बड़ी सिंपल सी बात है कि जैसे मेरे पास नंबर है वन और एक नंबर है टू, मुझे इन दोनों के बीच और रैशनल नंबर फाइंड आउट करने हैं। रैशनल नंबर मतलब क्या है, कोई भी एक नंबर जो p बाई क्यू का फॉर्म का हो, जैसे हमने पहले बात की थी, तो यानी कि डेसिमल में भी हो सकता है वो नंबर, राइट। तो अगर मैं वन पॉइंट वन लिख दूँ, वन पॉइंट टू लिख दूँ, वन पॉइंट थ्री लिख दूँ, 1.4 लिख दूँ, 1.5 लिख दूँ, तो ये सारे नंबर जो हैं 1 और 2 के बीच में ही लाई करते हैं। इसके अलावा 1.11, 1.111, 1.1111, तो ये भी मेरे पास क्या है, rational numbers, और ये भी 1 और 2 के बीच में ही लाई करते हैं। इसी तरह चाहे आप इधर से माइनस करना शुरू कर सकते हो कि 1.99, 1.98, 1.97, तो ये मैं आपको समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ, ये आपको एग्ज़ाम में इस तरह से प्रोबेबली नहीं लिखना क्योंकि वो कुछ जस्टिफिकेशन मांगेंगे आपसे। तो जो पहले दो मेथड मैंने बताए हैं वही ठीक है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पता होना चाहिए कि 1 और 2 के बीच में infinitely many, infinitely many rational number हो सकते हैं, क्योंकि ये नंबर जैसे 1.11 है, फिर मैं 1.111 कर सकता हूँ, 1.1111 कर सकता हूँ, तो ऐसे मैं कितने भी 1 इंक्रीज़ करता जाऊँ इनफाइनाइटली मैनी तक, फिर मैं 1.12 कर सकता हूँ, उसके कितने कॉम्बिनेशन, तो there are infinitely many rational numbers between any two numbers. उसका डिटेल्ड अगर आपको देखना हो बहुत अच्छे से तो टॉप राइट कॉर्नर में मैंने लिंक दिया था, उसको आप देख सकते हो। So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.